हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही आसान और कुरकुरे ब्रेड पकोड़े। इस ब्रेड पकोड़े की खास बात ये है फ्रेंड्स कि इसे मैं तैयार कर रही हूँ बिना किसी फीलिंग्स के, और इसे आप टोमेटो सॉस या हरी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, एक बॉल में मैं पाँच से छः चम्मच मैदा ले रही हूँ। आप मैदे के जगह बेसन का भी यूज कर सकते हैं। तो ये ब्रेड पकोड़ा मैं मैदे से तैयार कर रही हूँ। मसाले में मैं देखिए नमक स्वाद के अनुसार डाल दी हूँ, हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, ये धनिया पाउडर, साथ में थोड़ी सी गरम मसाला मैं दी हूँ और ये जीरा पाउडर। ये सभी मसाले मैं इसमें मिक्स कर दे रही हूँ। और थोड़ा सा मैं देखिए मीठा मीठा सोडा मैं डाली हूँ। और चलिए अब इसका घोल तैयार कर लेती हूँ। जितना पानी की ज़रूरत पड़ेगी उसी के अनुसार आपको पानी देना है और इसका घोल तैयार करना है। तो धीरे धीरे ही पानी दे के इसका घोल तैयार कीजिएगा। तो देखिए मैं घोल तैयार कर ली हूँ। तो इसमें देखिए मैं धनिया पत्ता डाली हूँ। यदि है आपके पास तो ज़रूर दीजिए, यदि नहीं है तो उसे आप स्किप कर दीजिए। तो इस तरीके से धनिया पत्ते को मिक्स करके चलिए घोल को मैं साइड कर देती हूँ। और इधर देखिए मैं पाँच ब्रेड का स्लाइस ली हूँ और वाइट वाली है, आपके पास जो भी ब्रेड है उसे आप लीजिए। तो देखिए पहले एक कट मैं मारी हूँ इसमें, और यदि आप चाहते हैं तो सिंगल ही कटिंग करके छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं दो बार इसे काटी हूँ, यानी कि चार भाग कर दी हूँ। तो काफ़ी हिस्से निकल गई है ब्रेड की। तो चलिए मेरी घोल तो तैयार है और एक एक करके सभी घोल में मैं ब्रेड को मिक्स करती हूँ। तेल मेरी साइड में गर्म हो चुकी है। तो इस तरीके से आप धीरे धीरे अच्छे तरीके से सभी में कोड लगाइए और डालते जाइए। एक साथ जितना आप पाए फ्रेंड्स उतना ही दीजिएगा, नहीं तो ज़्यादा देने से क्या होगा कि उलट पलट करने में दिक्कत होगी। और गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम टू हाई रखिएगा। और दोनों साइड आपको उलट पलट करना है, जब ब्राउन हो जाएगी तब। तो देख रहे हैं कि कलर काफ़ी अच्छी तरीके से चेंज हो गई है, ब्राउन हो गई है। तो इसे मैं पलट दी हूँ। इसी तरीके से आपको दोनों साइड से सेकाई कर लेनी है। इसके बाद इसे एक एक करके निकाल लेनी है। बच्चे लोग को इस तरीके से प्लेन ब्रेड पकौड़े काफ़ी ही पसंद आती है। फीलिंग्स वाले वो लोग पसंद नहीं करते हैं बच्चे सब।
इसे आप लंच बॉक्स में भी बच्चों लोग को दे सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। कोई तरह के गेस्ट मेहमान आ जाते हैं, यदि फीलिंग्स है तो फीलिंग्स भर के दीजिए, यदि नहीं है तो झटपट से आप इस तरीके से प्लेन ब्रेड पकौड़े भी बना कर दे सकते हैं। गर्मा गर्म बहुत ही स्वादिष्ट लगती है फ्रेंड्स खाने में। इसे आप चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, ग्रीन चटनी टोमेटो सॉस के साथ, जिस किसी के साथ चाहें इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त लगती है खाने में। तो ये देखिए इसी तरीके से मैं सभी ब्रेड पकौड़े को तल ले रही हूँ। तो है ना फ्रेंड्स, बनाना बिल्कुल ही आसान, झटपट से ये बन के तैयार हो जाती है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ब्रेड पकौड़े गर्मा गर्म टोमेटो सॉस के साथ एंजॉय कीजिए। धनिया पत्ता देने से काफ़ी ही टेस्टी फ्लेवर आती है ब्रेड पकौड़े की, तो आप ज़रूर दें। इसे आप चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी ये ब्रेड पकौड़े की रेसिपी यदि पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे नए होंगे तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ, तब तक आप अपने अपने परिवार का ध्यान रखिएगा, ख्याल रखिएगा। Take care, bye friends, thank you.